Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये स्टार शेप की ड्रेस बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ईजी है गाइस, बहुत ही ईजी। हमने बहुत ही आसान तरीके से इसे बनाना बताया है और वीडियो के अंदर हमने सभी साइज़ के लिए मेजरमेंट बताई है, तो आप वीडियो पूरी देखिएगा। और हमने इसे गोपाल जी को पहना के नहीं दिखाया है क्योंकि ये चार नंबर के गोपाल जी की पोशाक है और मेरे गोपाल जी सात नंबर के हैं। आप लोग कमेंट करते हैं कि दीदी आपने पहना के नहीं दिखाया, तो मैं आपको क्लियर बता दे रही हूँ जिससे आपको कोई डाउट ना हो। इसे बनाना बहुत ईजी है, आप पूरी वीडियो एक बार देखिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं गोपाल जी के लिए ये ब्यूटीफुल सी समर ड्रेस। ये देखिए, सबसे पहले तो हमने यहाँ पे बुकरम के ऊपर ये चंदेरी का फैब्रिक पेस्ट किया हुआ है। ये देखिए, ये रेड कलर और गोल्डन कलर में है, बहुत ही खूबसूरत फैब्रिक है। इसे हमने बुकरम के ऊपर प्रेस करके चिपका लिया है। हम बनाएंगे चार नंबर की कान्हा जी की पोशाक और हम कट करने वाले हैं आज ट्रायंगल। ट्रायंगल शेप में देखेंगे पोशाक बनाना। तो यहाँ पे हमने देखिए साढ़े छः इंच लंबाई और चौड़ाई ली है। इधर से साढ़े छः इंच है, इधर से साढ़े छः इंच से थोड़ा सा, ये देखिए बहुत हल्का सा छोटा है, बहुत ही हल्का सा। तो इतना कुछ नहीं करेगा क्योंकि हमें ट्रायंगल कट करना है। अगर आपका एक साइड से थोड़ा सा छोटा है तो कोई दिक्कत नहीं है, वैसे आप साढ़े छः इंच लंबाई और चौड़ाई का ले लें। सभी साइज़ के लिए आप इसकी मेजरमेंट देख लें। जीरो साइज़ के लिए चाहिए साढ़े तीन इंच। अब ये साढ़े तीन इंच तो आपको पता ही होगा, ये देखिए ये है साढ़े तीन इंच। एक नंबर के लिए चाहिए चार दशमलव दो पाँच इंच, दो नंबर के लिए चाहिए पाँच इंच, तीन नंबर के लिए चाहिए पाँच दशमलव सात पाँच इंच, चार नंबर के लिए चाहिए साढ़े छः इंच और पाँच नंबर के लिए चाहिए सात दशमलव दो पाँच इंच, छः नंबर के लिए चाहिए आठ इंच, नौ नंबर के लिए चाहिए, सॉरी सात नंबर के लिए चाहिए आठ दशमलव सात पाँच इंच इतना। और उसके बाद आठ नंबर के लिए चाहिए हमें साढ़े नौ इंच और नौ नंबर के लिए चाहिए दस दशमलव दो पाँच इंच, दस नंबर के लिए चाहिए ग्यारह इंच। ऐसे ही ये दशमलव सात पाँच इंच, दशमलव सात पाँच इंच बढ़ता चले जाएगा, चाहे आप जितने साइज तक चले जाएं। हम क्या करेंगे, इसे ऐसे उल्टा करेंगे और उल्टी साइड से हमें मार्क करना है। तो ये तो हमारा देखिए साढ़े छः इंच है ही। अब जितनी भी लंबाई और चौड़ाई का आप ले रहे हैं अपना फैब्रिक उतनी ही, ये देखिए ये हमें ऐसे साढ़े छः इंच पे मार्क करना है। ये हमने यहाँ पे एक डॉट बनाया और इधर से भी हम साढ़े छः इंच पे मार्क करेंगे। ये हमने यहाँ डॉट बनाया, यहाँ पे आ रहा है। अब इधर से भी देख लेते हैं कि क्या यहाँ पे साढ़े छः इंच आ रहा है। ये देखिए ये एकदम परफेक्ट है।
जो हमने सेकंड वाला मार्क लगाया है वो एकदम सही है। तो हम यहाँ से इसे ऐसे सीधा मिला लेते हैं और इधर से भी हम सीधा मिला लेते हैं। अभी हमारा साढ़े छः इंच, साढ़े छः इंच और साढ़े छः इंच हो गया है तीनों साइड से। इधर से भी साढ़े छः इंच है, इधर से भी है और इधर से भी है। तो मैंने आपको पहले ही बोला था कि अगर एक साइड से आपका थोड़ा सा छोटा है तो वो कोई दिक्कत नहीं करेगा। तो जिधर हमारा थोड़ा सा छोटा था वो हमने ऊपर की साइड रखा है, बस आपको इसी चीज़ का ध्यान देना है। देखिए ये हमने ऊपर की साइड रखा है तो ये हमारा यहाँ से कट होके निकल जाएगा। तो चलिए हम इसे यहाँ से कट कर लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे कट कर लिया है। अब हमने यहाँ पे एक पीस और लिया है बुकरम का, इसके ऊपर हम अपना ये ट्रायंगल रखेंगे और यहाँ से हमें एक और ट्रायंगल कट करना होगा। ये देखिए ऐसे करके मार्क लगा के कट करेंगे। तो ये I think मैंने छोटा ले लिया क्या, थोड़ा सा देख लेते हैं, अगर एडजस्ट होगा तो कर लेंगे। हाँ ये देखिए सारे कोने एडजस्ट हो जा रहे हैं। तो यहाँ से मैं मार्क कर लेती हूँ इसके ऊपर, ये ऐसे करके हम इसी से मार्क कर लेंगे और मार्क करके हमें कट कर लेना है। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आप ज़रूर ट्राई करें अपने गोपाल जी के लिए। ये देखिए, और अगर आपको फिर भी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट ज़रूर किया करें, इसे मुझे भी पता चलेगा कि आपको क्या दिक्कत हो रही है और मैं आगे आपको समझा पाऊँगी कि आप कैसे क्या करें जिससे आपको प्रॉब्लम ना हो। ये देखिए यहाँ से हम ऐसे कट करेंगे। ये हमने साढ़े छः इंच ही लंबाई और चौड़ाई का लेना चाहिए था, बट मुझसे गलती से थोड़ा सा छोटा हो गया क्योंकि मैंने बिना मेज़र के ही कट कर दिया। बट आप मेरी तरह गलती ना करें, आप डायरेक्ट बुकरम के ऊपर अपने पीस को रख के कट कर लें, पूरे बुकरम पे ऐसे रख के कट कर लें, साढ़े छः इंच कट करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अब हमें क्या करना है, ये देखिए ये हो गया। अब हम इसे कट करेंगे। अब आप देखें कि इसे हमें कैसे कट करना है। तो इसे कट करने का बहुत ईजी सा तरीका है। ये हमें इंच टेप लेना है और यहाँ से दशमलव सात पाँच इंच का मार्क करना है। पूरा एक इंच नहीं चाहिए, एक इंच से कम चाहिए। ये देखिए ये हमने यहाँ पे मार्क किया दोनों साइड्स पे। और हम क्या करेंगे, आप स्केल ले सकते हैं, मैं यहाँ पे अपनी ये डायरी ही रख के और ये दोनों मार्क को आपस में मिला दे रही हूँ। ये देखिए मार्क कर दिया। और फिर अब क्या करेंगे, इस साइड हम सेम मार्क करेंगे, वही दशमलव सात पाँच इंच इधर से और दशमलव सात पाँच इंच इधर से, और फिर इन दोनों मार्क को मिला देंगे। ऐसे ही हमें तीनों साइड से करना है। तो दो साइड से मैंने आपको दिखाई दिया, ऐसे ही सेम तीसरी साइड से भी करेंगे। तो चलिए जल्दी से कर देते हैं। ये देखिए हो गया। अब हम यहाँ से ये फैब्रिक काट के निकाल देंगे, सॉरी बुकरम कट करके निकालेंगे। तो कैसे कट करना है आप देखें, यहाँ से ऐसे करके छोटा सा कट लगाएं जिसे हम कैंची को अंदर डाल सकें और फिर हम काट देंगे। ये देखिए अब ये हमें मार्क पे से ही कट कर देना है, एकदम ईजिली हो जाएगा। ये देखिए, तो चलिए जल्दी जल्दी से हम इसे कट कर देते हैं।
ये देखिए, ये हमने कट कर लिया है। अब इसके ऊपर भी हम फैब्रिक पेस्ट करेंगे, तो आप कोई भी सा भी कलर ले सकते हैं जो मिक्स एंड मैच हो इससे थोड़ा सा। तो चलिए हम पेस्ट कर लेते हैं, प्रेस करके चिपकाएंगे तो इसके ऊपर चिपक जाएगा। ये देखिए, हमने यहाँ पे इसके ऊपर ग्रीन कलर का फैब्रिक लगा दिया। हमें यहाँ पे लगाना था प्रेस, बट लाइट चली गई है और जो ही मैंने सिलाई लगा ली तुरंत लाइट भी आ गई, तो मेरे पास टाइम नहीं था कि मैं वेट कर सकूँ, तो मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली। इससे आप ये भी समझ सकते हैं कि अगर आपके पास पेस्टिंग वाली बुकरम नहीं है तो भी आप ये ड्रेस बना सकते हैं। और यहाँ पे भी पेस्टिंग वाली बुकरम ना लगा के आप कोई भी बुकरम लेके इसके ऊपर सिलाई लगा सकते हैं। ये कुछ इस तरह से आएगी यहाँ पे, ये देखिए बहुत ही खूबसूरत लगेगी। स्टार वाली ड्रेस हम बनाने वाले हैं। और अब हमने यहाँ पे ली है ये रेड कलर में लेस, तो हम इसे लगाएंगे। सबसे पहले तो यहाँ पे लगा लेंगे ऐसे पूरे ट्रायंगल पे यहाँ से यहाँ, और जब मोड़ना होता है तो देखिए क्या करना होता है, यहाँ से ऐसे एक प्लेट बना देनी होती है, तो यहाँ पे शेप अच्छा आ जाता है। और इस पे लगाने के बाद हम इसके ऊपर भी लगाएंगे यही लेस, ये देखिए यहाँ से ऐसे करके। तो चलिए हम लगा लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे दोनों के ऊपर लगा दिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ऐसे इसके ऊपर रखेंगे और ये आपका प्रॉपर स्टार बनना चाहिए, आपको इस चीज़ का बस ध्यान देना है। ये हमने इसके ऊपर रखा और यहाँ से हम ऐसे इसे सिल देंगे। चलिए सिल लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सिल दिया है इसे। यहाँ से देखिए आपको रेड कलर का धागा दिख रहा होगा, हमने रेड कलर से ही सिला है। अब यहाँ सेंटर में हमें कट करना है, एकदम बीचों बीच कट करेंगे तो यहीं से हम इसे ऐसे फोल्ड कर लेते हैं जिससे हमें सेंटर इसका पता चले। ये देखिए जब आप फोल्ड करेंगे तो ये ऐसा होना चाहिए, यहाँ से ये पूरा एक निकला हुआ है और यहाँ से आधा। जब तक ये ऐसे नहीं आएगा समझ लीजिए कि आपका एकदम सेंटर में नहीं कट हो रहा है। अब हम यहाँ से ऐसे कट करेंगे, बहुत बड़ा हमें नहीं कट करना है, छोटा सा ही कट करेंगे। ये हमने कट कर दिया। ये देखिए यहाँ पे हमारा एकदम प्रॉपर सर्कल कट हुआ है बहुत अच्छे से। और अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ से इसे कट करना है। ये देखिए, तो कहीं से आप कट कर सकते हैं। ये जो हमारा ट्रायंगल दिख रहा है इसमें से ही हमें कहीं से कट करना है, तो इधर से कट देते हैं। ये देखिए, क्योंकि ये एक साइड से खुला होना चाहिए जिसे हम गोपाल जी को इजली पहना सकें। ये देखिए अब हमने यहाँ पे टिश्यू रिबन लिया है, इसे हम लॉक कर देंगे। ऐसे करके सिलाई लगानी है और यहाँ इसके ऊपर भी एक गोल्डन कलर की हम लेस लगा लेंगे। चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ड्रेस कंप्लीट कर दिया है। यहाँ पे दो बटन लगा दी और यहाँ पे एक हमने डोरी सिल दी है बांधने के लिए। बस ये हमारी ड्रेस कंप्लीट हो गई है। आप चाहें तो एक बटन यहाँ पे भी लगा सकते हैं।
तो अब हमें चोली के लिए देखना है, तो देख लीजिए ज़ीरो साइज़ के लिए हमें पाँच इंच लंबाई चाहिए, एक नंबर के लिए छः इंच, दो नंबर के लिए सात इंच, तीन नंबर के लिए आठ इंच, चार नंबर के लिए नौ इंच, पाँच नंबर के लिए दस इंच, छः नंबर के लिए ग्यारह इंच, सात नंबर के लिए बारह इंच, आठ नंबर के लिए तेरह इंच, नौ नंबर के लिए चौदह इंच और दस नंबर के लिए पंद्रह इंच। तो हमने यहाँ पे चार नंबर के लिए देखिए नौ इंच लंबाई का ये फैब्रिक ले लिया है। इसकी चौड़ाई हमने डेढ़ इंच रखी है। हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पे एक सिलाई लगा लेंगे और सिलाई लगाने के बाद ये रेड वाली लेस हम एक बार यहाँ से अटैच करेंगे। चलिए करते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सिल दिया। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे डबल करके और कट कर लेंगे। कट करने के बाद ऐसे उल्टा ही हम यहाँ से इतनी दूर तिरछी सिलाई लगा लेंगे। चलिए लगा लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे तिरछी सिलाई लगा दी है। अब इसे ऐसे हम खोलेंगे और खोलने के बाद ये देखिए यहाँ से ऐसे सिल देंगे। ऐसे लगा के हमें सिल देना है। चलिए सिल लेते हैं, फिर यहाँ पे भी एक बटन लगा लेंगे, उसके बाद ये कंप्लीट है। फिर आपको दिखाएंगे कि आप कैसे पहना सकते हैं इसे। ये देखिए यहाँ पे हमने ड्रेस कंप्लीट कर लिया है। अब ये चोली आप कैसे पहनाएंगे, ये एक साइड से एक कंधे पे आएगी और दूसरे साइड से दूसरे कंधे पे आएगी और फिर हम अपने कमर में ही इसे ऐसे दबा के और पीछे डोरी की हेल्प से बांध देंगे। जो हम कमर पे डोरी बांधेंगे ये उसकी हेल्प से ही अटैच हो जाएगी। ये देखिए एकदम सिंपल सा और आसान सा तरीका है इसे बनाने का भी और पहनाने का भी, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ये देखिए कुछ इस तरह से आ जाएगी। और ये चोली की फिटिंग बहुत अच्छी आती है। आप पहनाने के बाद पीछे से हल्का हल्का सा ऐसे खींच सकते हैं तो कंधे पे सेट हो जाती है बहुत अच्छे से। तो ये हमारी कुछ इस तरह की ड्रेस रेडी हुई है। तो आशा करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।